दोस्तों, क्या आपके पेशाब में गंदी बदबू या स्मेल आती है? जब आप टॉयलेट से बाहर आते हैं तो लोग कहते हैं कि यार क्या करके आया है। क्या आप जानते हैं कि पेशाब की बदबू का कारण जहां बहुत सामान्य हो सकता है, वही ये किसी गंभीर बीमारी का लक्षण भी हो सकता है। तो आइए आज के इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि पेशाब से आने वाली इस बदबू का क्या कारण होता है, इससे कैसे बचा जाए और ये पेशाब की बदबू किस बीमारी का संकेत हो सकता है, और अगर ये बदबू किसी बीमारी के कारण है तो इसका इलाज कैसे संभव है। इस सारी जानकारी के लिए मेरे साथ अंत तक इस वीडियो में जुड़े रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Divaanshu Gupta ThyDoc Health पर आपका स्वागत करता हूं। ThyDoc Health आपको साइंटिफिकली बैक्ड सही और ज़रूरी मेडिकल एजुकेशन देने के लिए प्रतिबद्ध है और आगे भी ज़रूरी मेडिकल एजुकेशन प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो अपने दोस्तों और परिवार में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, पेशाब में जो टिपिकल स्मेल आती है, ये स्मेल पेशाब में पाई जाने वाली अमोनिया की वजह से होती है। पेशाब में अमोनिया की मात्रा ही सबके urine को अलग-अलग स्मेल देती है, पर अगर आपके urine से बदबू आ रही है तो इसके और भी कई कारण हो सकते हैं। आइए विस्तार में जानें कि पेशाब में बदबू के क्या-क्या कारण होते हैं। इनमें सबसे पहला आता है डिहाइड्रेशन। ये पेशाब की तेज स्मेल का मुख्य कारण है। सबके urine में अमोनिया होता है। जब आपके शरीर में हाइड्रेशन अच्छा होता है तो अमोनिया कम कंसंट्रेटेड होता है। वहीं अगर आप डिहाइड्रेटेड हैं, आपके शरीर में पानी की कमी हो गई है, तो अमोनिया ज़्यादा कंसंट्रेटेड हो जाती है और उसकी गंध भी तेज हो जाती है। इसलिए जब आप सुबह उठते हैं तो आप उस समय आपके urine में स्मेल ज़्यादा आती है। इस बदबू के अलावा urine का गहरा रंग भी डिहाइड्रेशन को दर्शाता है। अगला कॉमन कारण है यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। आपके पेशाब के रास्ते का इन्फेक्शन भी पेशाब में बदबू का कारण हो सकता है, क्योंकि पेशाब के रास्ते में बैक्टीरिया की ग्रोथ बढ़ जाती है। कुछ दवाओं और सप्लीमेंट खाने से भी पेशाब की स्मेल पे असर पड़ता है। इनमें आते हैं vitamin D, vitamin B, sulphonamide antibiotics, diabetes के लिए ली जाने वाली दवाएं, रूमेटॉइड आर्थराइटिस या गठिया की मेडिसिन। इसके अलावा कुछ बीमारियों की वजह से भी पेशाब में बदबू आने लगती है। इनमें सबसे पहला है डायबिटीज़। अगर आपके पेशाब की गंध अचानक बदल गई या पेशाब में ज़्यादा बदबू आने लगी है तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए, क्योंकि डायबिटीज़ की शुरुआत का संकेत हो सकता है। वे लोग जिनकी डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं है और शुगर्स बढ़ी हुई है, ऐसे लोगों की पेशाब में मीठी मीठी सी स्मेल आती है।
अगली बीमारी है ब्लैडर फिस्टुला, जहां किसी चोट, ऑपरेशन या डिफेक्ट या फिर आंतों की बीमारी की वजह से पेशाब की थैली और आंतों के बीच में एक रास्ता बन जाता है, जिससे आंतों के बैक्टीरिया पेशाब की थैली में पहुंच जाते हैं। अगला कारण है लिवर की बीमारियां। लिवर की बीमारी की वजह से पेशाब में एक मीठी गंध आने लगती है। लिवर की बीमारी में पेशाब में स्मेल आने के साथ साथ दूसरे लक्षण भी आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि मरीज को थकान होना, पीलिया होना, उसका वजन कम होना, ब्लॉटिंग होना, गहरे रंग का पेशाब होना। अगली बीमारी है फिनाइल केटोन यूरिया। ये जन्मजात बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं है। जिनको ये बीमारी होती है वे लोग फिनाइल एलेनिन नाम के अमीनो एसिड को मेटाबोलाइज नहीं कर पाते और ये मेटाबोलाइट्स इकट्ठा होकर पेशाब को एक मस्की या माउजी स्मेल देते हैं। अगली बीमारी है मैपल सिरप urine डिजीज। ये भी एक ऐसी लाइलाज आनुवंशिक बीमारी है जब पेशाब की स्मेल मैपल सिरप यानी जली हुई चीनी जैसी आने लगती है। इस बीमारी में मरीज ल्यूसिन, आइसोल्यूसिन और वेलिन अमीनो एसिड को मेटाबोलाइज नहीं कर पाता है। अगर इस बीमारी का समय पर इलाज नहीं हो पाता है तो ब्रेन डैमेज भी हो सकता है और मरीज की मृत्यु भी हो सकती है। अगली बीमारी है किडनी स्टोन्स यानी किडनी में पथरी। पीछे कमर में दर्द के अलावा पेशाब में बदबू भी किडनी की पथरी का एक लक्षण होता है। इसके अलावा प्रेगनेंसी में भी पेशाब की गंध बदल जाती है। ऐसा कई कारणों की वजह से हो सकता है, पर इनमें से मुख्य है गर्भवती में होने वाला यूटीआई यानी पेशाब के रास्ते का इन्फेक्शन, उसकी डाइट और विटामिन। गर्भवती में यूटीआई या पेशाब के रास्ते का इन्फेक्शन बार-बार होता रहता है क्योंकि बढ़ता हुआ यूट्रस पेशाब की थैली को दबा देता है और एक बार में पूरा urine पास नहीं हो पाता और कुछ urine हमेशा ब्लैडर में बचा रहता है जो बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए एक अच्छा माध्यम बन जाता है। इसके अलावा खाने की कुछ चीज़ों से भी पेशाब में बदबू आ सकती है। इसमें मुख्य है एस्पेरेगस। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एस्पेरेगस में एक सल्फर रिच कंपाउंड होता है जिसे एस्पेरेजुसिक एसिड कहते हैं। पर इसमें चिंता की कोई बात नहीं है, जैसे ही एस्पेरेगस आपके सिस्टम से निकल जाता है वैसे ही पेशाब की स्मेल भी नॉर्मल हो जाती है। इसी तरह लहसुन और प्याज खाने पर इनमें पाई जाने वाली सल्फर कंपाउंड पेशाब में स्मेल का कारण बनती है। दोस्तों, ये तो हुआ पेशाब का एक ऐसा लक्षण जो किसी बीमारी का संकेत भी हो सकता है और इस बदबू के कारण के डायग्नोसिस के लिए डॉक्टर्स आपके कुछ टेस्ट करवाते हैं, जैसे कि urine का एनालिसिस, सिस्टोस्कोपी, अल्ट्रासाउंड या किडनी की सिटी स्कैन्स।
दोस्तों, पेशाब की बदबू से आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, पर कुछ ऐसे लक्षण हैं जो अगर आपको या आपके परिवार में किसी को हो तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए और तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। ये लक्षण है पेशाब में बदबू दो या दो दिन से ज़्यादा तक रहे, पेशाब में मीठी गंध आने लगे, मेंटल कंफ्यूजन हो पेशेंट को, पेट फूल जाए, जी घबराने लगे, उल्टी हो। ये लक्षण डायबिटीज़, लिवर डिजीज या सिवियर डिहाइड्रेशन के भी हो सकते हैं। आप हेल्दी यूरिनेशन हैबिट्स अपनाकर पेशाब की बदबू को होने से रोक सकते हैं, जिसमें आती हैं कुछ आदतें, जैसे कि हर तीन से चार घंटे में पेशाब जाते रहें। अगर आपको तीन से चार घंटे में पेशाब नहीं आ रहा है तो इसका मतलब है कि आप पर्याप्त पानी नहीं पी रहे। अगली आदत है खूब पानी पिए, हाइड्रेटेड रहें, पेशाब करते समय रिलैक्स रहें, इससे मसल्स भी रिलैक्स होंगी और आपका ब्लैडर आसानी से और पूरा खाली हो पाएगा। पेशाब करने में जल्दबाजी ना करें। फिजिकल एक्टिविटी या एक्सरसाइज आपके ब्लैडर के लिए भी उतने ही फायदेमंद होती है। हमेशा कॉटन के अंडरवियर पहने, क्योंकि नायलॉन के अंडरवियर में नमी रह सकती है, जिसकी वजह से बैक्टीरियल ग्रोथ हो सकती है। तो देखा दोस्तों, पेशाब की बदबू बहुत से कारणों पर निर्भर करती है कि आपको क्या बीमारी है, आप कौन सी दवा ले रहे हैं, आपने रात को क्या खाया था, और ज़्यादातर कंडीशन में इसमें चिंता की कोई बात नहीं होती। पर अगर ये बदबू लगातार बनी रहे तो आपको डॉक्टर की राय लेने में देर नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, उम्मीद है मेरे द्वारा पेशाब की बदबू पर दी गई ये जानकारी आपके लिए लाभप्रद होगी। इसके अलावा अगर आप जानना चाहते हैं कि खतना या सरकमसिजन को पेनलेस कैसे किया जाता है और खतना से जुड़े हुए कुछ भ्रम आप क्लियर करना चाहते हैं और खतना या सरकमसिजन कराने के क्या फ़ायदे होते हैं, तो आप राइट में दिए गए वीडियो को क्लिक करें। इसके अलावा अगर आप भारत के सर्वश्रेष्ठ डॉक्टर से संपर्क करना चाहते हैं अपनी किसी भी परेशानी के लिए, तो ऊपर दिए गए फ़ोन नंबर पर कांटेक्ट करें। इसके अलावा हेल्थ और मेडिकल से related useful, authentic, reliable information के लिए कृपया हमारा यूट्यूब चैनल ThyDoc Health सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।